हलो दोस्तों मैं नाम है सारी तर आप देख रहें एनिमे इंडिया तो चलिए ज़्यादा बावख ना करके अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले जीन लोगों अभी तक में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझको सपोर्ट कीजिए आपको डिफरेंट एसाइन नंबर्स मिल जाएंगे डिफरेंट एनिमेस के लिए वीडियो को क्यारफुली देखे जिससे कि आपको लिंक ढोलने में डिस्क्रिप्शन में पॉब्लेम ना हो तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं तो हमारा पैला एनिमे है अनादर वर्ल्ड इस ऐनिमे को हिंडी में डप करें एनिमे हिंडी डवर्स वी आर इंसेन एन एनिमेडब ट्यूब् तो हमाईर नेक्स एनिमे है टोकीो बूल Um इसनिमे सीरीज को हिंदी में डप करें प्रिवियसली इस सेगे से सबु सबु सक लिबकी रचन्त रूद कि में से अपडेट्व मेरिलीस किया गया है तो जीन लोगों ने अभी तकhai बोटफिर Emसिध्ट को हिंदी डबूरिक है तो जब भी release date confirm हो जागा तो मैं मेने चैनल पे आप लोगों को अपडेट दे दूँगा तो तब तक के लिए चले चलते next anime किताब तो हमारा next anime movie है Dragon Ball Super Broly इस anime movie को हिंदी में dub किया गया है बाइ सेन मौन डावर्स तो अगर हम movie के बार में बात करें तो movie और रिलीस हो चुका है इन हिंदी डब तो जिन लोगों ने अभी तक इस movie को हिंदी डब में नहीं देखा तो जाए जाका देखिए तो चलें next anime की तरफ चलते है तो हमरा next anime है डोरूरू इस anime series को हिंदी में डब कर रहे हैं anime hindi डबस तो previously is series को episode 4 तक हिंदी में डब किया गया था और recently episode 5 को हिंदी डब में release किया गया है तो जिन लोगों ने अभी तक episode 5 को हिंदी डब में नहीं देखा तो जाए जाका देखिए और अगर हम episode 6 की release date और बांकी details के बारे में बात करें तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही update है episode 6 के उपर काम चल रहा है लेकिन release date अभी तक confirm नहीं है लेकिन release date जब भी confirm होगा तो मैं में चाहर पर आप लोगों को update date होगा तो तब तक के लिए चलिए चलते है next anime की तरह तो हमारा next movie है city hunter इस movie को हिंदी में dub कियागा है by dv anime world तो अगर हम इस movie के बार में बात करें तो movie already हिंदी डप में release हो चुका है तो जिन लोगों ने अभी तक इस movie को हिंदी डप में नहीं देखा तो जाए जाका देखिए तो चलिए next anime की तरह चलते हैं तो हमारा next anime है demon slayer इस anime series को हिंदी में dub करें इस वोल्डवर्स previously series को episode 12 तक हिंदी में dub किया गया था और recently episode 13 को हिंदी डप में release किया गया तो जिन लोगों ने अभी तक episode 13 को हिंदी डप में नहीं देखा तो जाए जाका देखिए तो अगर हम episode 14 के release date और बाकी details के बार में बात करें तो अभी के लिए सब इतने update है कि episode 14 के ऊपर कम चल ला है लेकिन अभी तक release date confirm नहीं है लेकिन जब भी release date confirm होगा तो मैं में चैनल पर आप लोगों को update दे दूँगा तो तब तक किले चले चलते है next anime की तरफ तो हमारा next anime series है हायो का इस anime series को हिंदी में dub किया जा रहा है बाई वी आर इंसेन previously series को episode 2 तक हिंदी में dub किया गया था और recently episode 3 को हिंदी में release किया गया है तो जिन लोगों ने अभी तक episode 3 को हिंदी डप में नहीं देगा तो जाए जाका देखिए तो आगर हम episode 4 की release date और market details के बारे में बात करें तो so as part the updates given by we are insane episode 4 next week को आएगा तो चले हम सब लोग episode 4 के लिए next week तक wait करते है तो तब तक के लिए चलेए चलते है next anime की तरफ तो हमरा next anime है another इस anime series को हिंदी में dub करें एफफाई डबस previously series को episode 1 तक हिंदी में dub किया गया था और recently episode 2 को हिंदी डब में release किया गया है episode 3 के ओपर काम चल रहे लेकिन release date अभी तक confirm नहीं है लेकिन जब भी confirm होगा तो मैं में चैनल पर आप लोग को अपडेट दे दूँगा तो तब तक के लिए चलेए चलते है next anime की तरफ तो हमरा next anime movie है last now to the movie इस movie को हिंदी में dub करें anime dub tube तो अगर आप movie के बार में बात करें तो movie already release हो चुका है Hindi dub में by anime dub tube तो जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा तो जाए जाका देखिए तो चलें next anime की तरफ चलते है तो हमरा next anime series है terror in resonance इस anime series को हिंदी में dub करें अल्टाडबर्स इस series का सेब episode 1 को हिंदी में dub किया गया है तो जिन लोगों ने अभी तक episode 1 को हिंदी डब में नहीं देगा तो जाए जाका देखिए तो अगर हम episode 2 की release date और मां की details के बार में बात करें तो As per the updates given by Alter Ravis episode 2 जल्दी आने वाला है लेकिन अभी तक कोई confirm date नहीं है लेकिन जब भी confirm होगा तो मैं में चैनल पर आप लोग को अपडेट कर दूँगा तो तब तक के लिए चलिए चलते हैं नेक्स अइनिमी की तरफ तो हमरा नेक्स अइनिमी है डार्विंस गेम इस series को हिंदी में डब करें प्रोफेशनल अइनिमे डबस इस series को एपिसोड 1 तक हिंदी में डब के आ गया था और रिसनली एपिसोड 2 को हिंदी डब में रिलीज किया गया है तो जिन लोगों ने अभी तक एपिसोड 2 को हिंदी डब में नहीं देगा तो जाए जाका देखिए और अगर हम episode 3 के release और बाकी details के बार में बात करें तो So as per the updates given by professional anime devours Episode 3 2 to 3 weeks के अंदर release होगा So let's wait for episode 3 के लिए for 2 to 3 weeks So let's go next anime के तरफ चलते So our next anime है Mob Psycho 100 This anime series को Hindi में dub करे Super Animax dub TM So previously this series को episode 1 तक Hindi में dub किया गया था और recently episode 2 को Hindi dub में release किया गया है So if we talk about episode 3 के release date और बाकी details के बार में बात करें तो अभी के लिए से भी इतना ही update है episode 3 के ओपर काम चल लए लेकर release date अभी तक confirm नहीं है लेकिन जब भी confirm होगा तो मैं मेरे चैनल पर आप लोग को update दे दूँगा तो तब तक के लिए चले चलते नेक्स आइनिमे की तरफ तो हमरा नेक्स आइनिमे है One Punch Man इस आइनिमे सिरीज को Hindi में dub करें इस सेन्मोन डावर्स प्रिवियसली इस सिरीज को एपिसोड 5 तक Hindi में dub किया गया था और रिसेनली एपिसोड 6 को Hindi dub में रिलीस किया गया है तो अगर हम एपिसोड 7 की रिलीस डेट और बाकी डिटर्स के पार में बात करें तो एपिसोड 7 के उपर औरेडी काम स्टार्ट हो चुका है लेकिन अभी तक रिलीस डेट कनफर्म नहीं है लेकिन जब भी रिलीस डेट कनफर्म होगा तो मैं में चैनल पर आप लोग को अपडेट कर दूँगा तो तब तक के लिए चलिए चलते हैं नेक्स अइनिमे की तरफ तो हमार नेक्स अइनिमे हैं आफ्टा दर रेइन इस अनिमे स्रीज को हिंदी में डप करें FFI डबर्स प्रिवियसली स्रीज का एपिसोड वान हिंदी डब में रिलीस किया गया था तो अगर हम एपिसोड 2 के रिलीस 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 के बारे में बात करें तो एस पर अपडेट गिवन बाई FFI डबर्स सेकंड एपिसोड 10 सेप्टेंबर को रिलीस होगा तो चले हम सब लोग सेकंड एपिसोड के लिए 10 सेप्टेंबर तक वेट करते हैं तो तब तक के लिए चलते हैं नेक्स ऐनिमे की तरह तो हमारा नेक्स ऐनिमे हैं Millenia Detective Balance Ultimate इस ऐनिमे स्रीज को हिंडी में डप करें रे ऐनिमे दाबस प्रिविएसली इस स्रीज को एपिसोड वान तक हिंडी में डप किया गया था और रिसेनली एपिसोड टू को हिंडी डप में रिलीस किया गया है तो जिन लोगों ने अभी तक एपिसोड टू को हिंडी डप में नहीं देखा तो जाए जाका देखिए तो अगर हम episode 3 के release date और बांकी details के बार में बात करें तो अभी के लिए episode 3 के उपर काम चल रहा है लेकिन release date और बांकी details अभी तक confirm नहीं है लेकिन जब भी confirm होगा तो मैं में चैनल पे आप लोगों को अपडेट कर दूँगा तो तब तक के लिए चले चलते next anime की तरफ तो हमरा next anime movie I have always liked you इस movie को हिंदी में dub करें Indian dub team तो finally इतने दिनों के बाद इस movie के release date confirm किया गया है by Indian dub team 8 September को तो चले हम सब लोग 8 September तक इस movie के लिए wait करते हैं तो तब तक के लिए चले चलते next anime की तरफ तो हमरा next anime movie Hello World इस movie को तीन टीम ने डप किया है आलफाड़ और टीजी स्टूडियो ने इस movie को को लाइब में डप किया है और हिंदी डबस स्टूडियो ने इस movie को अकेले डप किया है तो finally Hello World movie अब हिंदी डप में release हो चुका है तो जिन लोगों ने अभी तक इस movie को हिंदी डप में नहीं देगा तो जाए जाका देखिए तो चलिए last anime movie की तरफ चलते है तो हमारा last anime movie है Fireworks इस movie को हिंदी में डप कर रहे है Anime Hindi डवस तो अगर हम इस movie की release date और बाकी details के बारे में बात करें तो इस पर अपडेट गिवन बाई Anime Hindi डवस मुवी सेप्टेमबर की एंटक पूरा complete हो जाएगा लेकिन अगर हम release date के बारे में बात के तो release date अभी तक confirm नहीं है लेकिन शायद October के मन्त में हो सता है तो चलिए हम सब लोग wait करते हैं देखते का firework release किया जाता है बाई Anime Hindi डवस तो चलिए आज का news यहाँ पर खताम होता है तो वीडियो अच्छा लगा तो like, share, subscribe किये भीना मच जाए So thanks for watching